आत्मा अगर नहीं है तो जियोगे कैसे? कि अहम अगर प्रकृति में ही फंसा रह जाता है तो जीवन भर दुख पाता है, इसलिए आत्मा आवश्यक है। अगर जीवन वैसे ही नहीं बर्बाद करना जैसे जा रहा है तो आत्मा चाहिए। इसीलिए धर्म का कोई और प्रतिपाद्य विषय है ही नहीं आत्मा के अतिरिक्त। दो तरह के लोग होते हैं धर्म की दुनिया में, एक जो गॉड को या भगवान को मानते हैं और दूसरे जो आत्मा की तरफ बढ़ते हैं। कहने की जरूरत नहीं इनमें से नास्तिक कौन है।
प्रश्नकर्ता खुद को गृहिणी कर कर कह के संबोधित कर रही हैं। सत्र शुरू होने से पहले उनसे चर्चा भी हुई, जिसमें उन्होंने अपने जीवन के जो मुख्य मुद्दे हैं उन पर कुछ सलाह मांगी सभी से, और सभी शिविरार्थियों ने अपनी समझ अनुसार उनको कुछ ना कुछ बताया।
किनका है?
गुरु जी प्रणाम। थोड़ा सा बच्चों को लेकर के परेशानियाँ कुछ ज़्यादा ही हो गई है। बड़े बेटे के विषय में लेकर मैं बहुत टेंशन रहती हूँ। और मैं ये चाहती हूँ कि क्या औरत को सिर्फ एक ही घर में एक चूल्हे में सिमट जाना चाहिए, आगे मतलब वो बढ़ने की कोशिश करें तो अपने परिवार के दायित्व में बंध जाए। और बच्चे भी मतलब उसी में उलझ गए हैं, वो आगे बढ़ने की कोशिश बहुत करते हैं मगर उसमें पता नहीं कहाँ ऐसी बात आ जाती है कि उनकी सफलता ही नहीं मिलती है और उनका भी मन भटक जाता है उसमें।
किस चीज़ में भटक जाता है मन?
पढ़ाई लिखाई में वो आगे बढ़ना चाहते हैं मगर वो पता नहीं उनका कहाँ मन भटक जाता है, को पढ़ ही नहीं पाते हैं। अगर पढ़ाई पेपर मतलब देने जाते हैं तो उसमें वो छट जाते हैं, निकाल नहीं पाते हैं, उनको सफलता ही नहीं मिल पा रही है। और घर में भी शांति नहीं रहती है, मन भटकता रहता है।
कौन सी परीक्षाएं दे रहे हैं बच्चे?
इस समय वो पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं और कृषि विभाग का वैकेंसी निकली थी, उसमें पेपर भी दिया था, इंटरव्यू में छट गया वो बच्चा।
मैं उनसे पूछूं कि आप जो तैयारी कर रहे हो क्यों कर रहे हो, यही नौकरी क्यों चाहते हो, तो मुझे साफ समझा पाएंगे? कितने बच्चे हैं?
जी नहीं, दो बच्चे हैं।
उनसे मैं पूछूं कि ये जिन भी परीक्षाओं में बैठ रहे हो, जो नौकरियां पाना चाहते हो, इसके पीछे क्या बात है, उद्देश्य है, साफ-साफ गहराई से समझा पाएंगे?
जी नहीं।
कितने सालों से तैयारी कर रहे हैं?
वो तीन चार साल हो गया गुरु जी। पूजा पाठ में उसके मन ज़्यादा लगता है। वो आस्था में कुछ ज़्यादा विश्वास रख रहा है।
जब काम का, जीवन का सच नहीं पता होता, तब जो भी कर रहे होते हो उसमें न तो कोई लयबद्धता होती है न ऊर्जा होती है। तुमको अगर पता ही नहीं है कि तुम कौन हो और इसलिए तुम्हें जाना कहाँ है, तो किसी एक दिशा में पूरी ऊर्जा के साथ चल पाओगे क्या, या मन बहका बहका रहेगा? कोई सड़क पर खड़ा हो और वो जानता ही ना हो कि वो कौन है, अतः उसे क्या चाहिए, तो वो किधर को बढ़ेगा? किधर को बढ़ेगा? किसी भी दिशा में तो बढ़ेगा ही, क्योंकि भाई इंसान है तो गति करनी है, चलना तो है ही, पर कैसे चलेगा? हम्म, हम्म। खूब चलेगा, दूरी कितनी तय करेगा? कितनी तय करेगा? बहुत कम। आपसे ही अगर कह दिया जाए कि तुम्हें दौड़ना है, कैसे? ऐसे ऐसे, तो कितनी गति से दौड़ पाएंगे? सीधे जाना है और सीधे जाने के लिए कहा जाए ऐसे ऐसे दौड़ो, तो कितनी गति से दौड़ पाएंगे? और मेहनत कितनी लगेगी? मेहनत तो ज़्यादा लगेगी, गति भी नहीं आएगी, दूरी भी बहुत नहीं तय कर पाएंगे। जिसको मैं गहराई कह रहा हूँ उसी के लिए दूसरा शब्द होता है स्पष्टता। जब तक जीवन के बारे में स्पष्टता नहीं है, जिंदगी की हकीकत पता नहीं है, तथ्य नहीं पता, सच्चाई नहीं पता, जब तक मन ऐसा नहीं है कि वो बार बार पूछे कि रियलिटी क्या है, ये जो कुछ भी चल रहा है इसके पीछे सच्चाई क्या है, तब तक आपके जीवन में हुड़दंग तो रहेगा, शोर शराबा हल्ला गुल्ला तो रहेगा, ऊटपटांग विक्षिप्त जैसी गति तो रहेगी, कोई सुंदर सुडौल बहाव नहीं रहेगा।
लय नहीं रहेगी। लय माने जानते हैं क्या होता है? डूबना। डूबने को कहते हैं लय। आमतौर पे हम लय का अर्थ बस रिदम से कर लेते हैं। लय का असली अर्थ होता है डूबना। तो जब आप किसी काम में डूब जाते हो तो कहते हो लीन हो गए, वही लय है, लीन हो गए। और जब आप किसी काम में लीन हो जाते हो तो उस काम में आ जाती है लयात्मकता। उससे मिलते जुलते शब्द यही है, रिदम, हारमोनी, केडेंस, लयात्मकता। फिर आम काम में और लीन काम में वही फर्क रहता है जो शोर और संगीत में रहता है। संगीत में क्या होती है? लयबद्धता होती है ना, और शोर में नहीं होती है। तो घर में जो उठापटक है, बिखराव है, और ये जो परीक्षार्थी लोग हैं, इनको जो परीक्षा में सफलता नहीं मिल रही है, उन सब के पीछे एक ही कारण है। न घर वाले जानते हैं कि वो जो चाह रहे हैं वो क्यों चाह रहे हैं, जो कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं, न परीक्षार्थी जानते हैं कि परीक्षा देनी ही क्यों है, फलानी नौकरी चाहिए ही क्यों। और भारत में जब आप किसी प्रतिस्पर्धी परीक्षा में बैठते हैं तो मामला लंबा होता है। विदेशों में ऐसा नहीं होता। विदेशों में मान लीजिए कि अगर सौ पद खाली होंगे तो उसके लिए आवेदन भी आएंगे तीन सौ, चार सौ। जो लोग गंभीर होंगे वही आवेदन करते हैं और तीन चार सौ में से सौ का फिर चयन हो जाता है, और जो बाकी होते हैं वो अपना कहीं और चले जाते हैं। भारत की तरह नहीं होता कि रिक्त पद हैं कुल सौ और उसके लिए आवेदन और निविदाएं कितनी आ रही हैं, दस लाख।
अब साल साल, दो साल, कई बार तो पाँच पाँच, सात सात साल लोग जुटे रहते हैं, जुटे रहते हैं। बड़े श्रम की बर्बादी होती है। बहुत। पढ़े लिखे हिंदुस्तानियों का, पढ़े लिखे युवा वर्ग का बहुत बड़ा नुकसान होता है इस आयु में। यही कर रहे हैं, यही कर रहे हैं। फिर तुम पाँच साल नहीं, पचास साल लगाओ किसी ऐसे काम के लिए जिस काम को लेकर तुम में निष्ठा और स्पष्टता हो, तो ठीक किया, ज़रूर लगाओ। जो काम तुम कर रहे हो उसको लेकर के अगर बिल्कुल आत्मिक स्पष्टता है कि ये काम हम क्यों कर रहे हैं, तो उसमें पाँच साल नहीं पचास साल लगाओ, भले ही सफलता मिले चाहे ना मिले। लेकिन ज़्यादातर जवान लोग जो ये परीक्षाओं वगैरह में बैठते हैं वो जानते भी नहीं है कि वो क्यों बैठ रहे हैं। नहीं। मैं नियोक्ता की तरह, इंटरव्यूअर की तरह भी काफ़ी बैठा हूँ, परीक्षार्थियों का साक्षात्कार लिया है हम्म कि अगर वो चयनित हो जाएं तो उनको फलानी नौकरी दे दी जाएगी। और पूछो कि भाई तुझे ये काम करना क्यों है, ये पद क्यों चाहिए, तो कोई रटा रटाया जवाब होता है। और जरा सा खुरेच दो, जरा सा मामले की गहराई में चले जाओ, तो उनके पास कोई जवाब नहीं होता। किस आधार पर होगा इनका चयन? पहली बात तो निन्यानवे दशमलव नौ प्रतिशत लोग साक्षात्कार की अवस्था तक ही नहीं पहुंचेंगे, और जो पहुंचेंगे वो साक्षात्कार में गिर जाएंगे। मेरे जैसा कोई हो इंटरव्यूअर तो वो तो बाल की खाल निकाले बिना आगे जाने देगा नहीं।
जानो तो कि ज़िंदगी में क्या करने लायक है, जानो तो कि तुम्हारे लिए क्या करना आवश्यक है। ये जानना ही सफलता है। ये एक बार तुम जान गए तो अब तुम्हें काम मिल गया, सही काम मिल गया। और सही काम की खूबी पता है क्या होती है? उसमें फिर आप अंजाम की परवाह नहीं करते। गलत काम की निशानी ही यही है कि उसमें अगर आपको सही अंजाम नहीं मिला, सही माने जैसा आपने चाहा था, गलत काम की निशानी यह है कि अगर आप में, आपको उसमें मनचाहा अंजाम नहीं मिला तो आप उजड़ जाते हो और रोते हो कि अरे बर्बाद हो गए, बड़ी मेहनत की सफलता नहीं मिली। गलत काम की निशानी ही यही है कि वो अंजाम पर आश्रित रहता है। जो इच्छा है वो इच्छित अंजाम मिलना चाहिए, नहीं तो हम कहेंगे कि काम हुआ नहीं, मेहनत तो करी, काम बना नहीं। और सही काम की खूबी ये रहती है कि वो परिणाम की परवाह करता ही नहीं। काम अगर आप सही कर रहे हैं तो वो चलता रहता है लगातार, उसका कोई अंतिम परिणाम होता ही नहीं। उसमें अवरोध आ सकते हैं, हम्म, दिक्कतें आ सकती हैं, बड़ी रुकावटें, बड़ी चुनौतियां आ सकती हैं, पर वो काम कभी असफल नहीं हो सकता। क्योंकि असफलता का तो अर्थ होता है पूर्ण विराम, है ना। जब आप कह देते हो मैं असफल हो गया, इसका मतलब होता है कि अब आपने वो काम हार करके छोड़ दिया, यही होता है ना। सही काम की खूबी यह है कि वो इतना मार्मिक होता है, इतना हार्दिक होता है, इतना अपना होता है कि आप उसको कभी छोड़ सकते ही नहीं। जब उसे छोड़ ही नहीं सकते तो असफल कहाँ हुए? वो छूटेगा ही नहीं। वो उम्र भर का रोग है, वो लग गया तो लग गया। अब असफल कैसे हो जाओगे बताओ? वो काम जिंदगी बन गया, असफल कैसे हो जाओगे? बल्कि जिसको वो काम मिल गया जो जिंदगी बनने लायक हो, वो सफल हो गया। अब उसे किसी परिणाम की प्रतीक्षा नहीं करनी है। वो सफल हो गया क्योंकि उसने वो काम पा लिया जो जीवन को जीने लायक बना देगा।
वो काम नहीं मिला, तुम किसी अंट शंट टूटपटांग काम में लग भी जाओ, उसमें पैसा हासिल कर लो, शोहरत हासिल कर लो, तो भी ज़िंदगी तो बर्बाद ही है ना। दुनिया को दिखा लोगे कि हाँ ये बन गए वो बन गए, भीतर ही भीतर तो तड़पते ही रहोगे। बाहर से बाहर से सफल और भीतर घोर असफल। मैंने जो आपके प्रश्न का उत्तर दिया, इससे आपको किसी तरह की कोई संतुष्टि नहीं मिली, क्योंकि मैंने आपको कोई ऐसी गोली दी ही नहीं जो तत्काल आपके काम आ जाए। मैंने तो जो समस्या है उसका पूरा कारण आपके सामने खोल करके रख दिया है। हम्म निदान दिया है, समाधान नहीं। समाधान समय लेगा। तब तक आप यही कर सकते हैं कि अपने ऊपर खिन्नता को हावी ना होने दें। घर में कलह हो तो याद रखें कि कलह बड़े गहरे कारणों से हो रही है, इसीलिए जल्दी से क्षुब्ध या खिन्न नहीं हो जाना है। बच्चों को असफलता मिले तो भी धीरज रखें। घर में गहरी बातचीत का माहौल लेकर के आएं। भाषा पर ध्यान दें। अभी आपने कहा बच्चे आगे बढ़ना चाहते हैं पर आगे बढ़ नहीं पा रहे हैं। बार बार पूछें अपने आप से, ये आगे बढ़ने का क्या मतलब होता है? क्योंकि भाषा बड़ी ताकतवर चीज़ है। भाषा बदलिए, ज़िंदगी में भी बदलाव कुछ आने लगता है। जब आप कहें कि बच्चे आगे बढ़ने के लिए परीक्षा में बैठ रहे हैं पर चयनित नहीं हो रहे, जितनी बार वो चयनित नहीं होंगे उतनी बार आपने उन्हें एहसास दिला दिया कि तुम आगे नहीं बढ़ पाए। क्योंकि आगे बढ़ने का मतलब ही था चयन, और चयन हुआ नहीं तो तुम तो पीछे ही रह गए, फिसड्डी। भाषा पे ध्यान दें। जिसको हम सामान्य भाषा बोलते हैं वो बड़ी जहरीली है।
जिस चीज़ को हम कहते हैं अच्छी ज़िंदगी, जिसको हम कहते हैं आगे बढ़ना, जिसको हम कहते हैं लाइफ में सेटल हो जाना, ये सब बड़े जहरीले कॉन्सेप्ट हैं। लेकिन ये हमारी ज़बान पे चढ़े हुए हैं तो हम इनका खटाखट इस्तेमाल करते रहते हैं। खटाखट। हम्म? किसी के घर गाड़ी आ जाए, आप तत्काल उसको बधाई देंगे अच्छा जी बढ़िया है, खुशी की बात है। ये खुशियों की बातें, ये सब शुभ समाचार और गुड न्यूज़ हमारी ज़िंदगी में और कहाँ से आता है जहर? इन्हीं से तो आता है। हमें और किसने बर्बाद किया? इन्हीं शुभ समाचारों, गुड न्यूज़ नहीं तो बर्बाद किया। और अपने आप को ही परेशान मत कर लीजिए ये बोल बोल के कि बगल के घर में शुभ घटना घटी, वो लड़का सेलेक्ट हो गया, हमारे घर में शुभ घटना नहीं घट रही है, लड़का सेलेक्ट नहीं हो रहा है। नहीं नहीं, ये सब मत करिए। बातों में गहराई लाइए। हो सके तो अच्छा साहित्य साथ बैठकर सब पढ़ें, बातचीत करें। जीवन के लिए रोटी ज़रूर चाहिए, लेकिन रोटी अब इतनी भी विरल और कठिन चीज़ नहीं रही है कि आदमी रोटी की लड़ाई लड़े। रोटी मिल जाती है। रोटी के अलावा भी बहुत कुछ चाहिए और उस क्षेत्र में प्रतिस्पर्धा नहीं है, वहाँ कोई कंपटीशन नहीं देनी पड़ती। मज़ेदार बात यह है कि जिस चीज़ का जीवन में ज़रा कम ही महत्व है, कम से कम आज के समय में, उसके लिए बड़ी प्रतिस्पर्धा है। रोटी के लिए मारकाट मची हुई है। और जिस चीज़ का रोटी से थोड़ा ज़्यादा ही महत्व है, वो चीज़ बड़ी आसानी से उपलब्ध है, एकदम सुलभ है। क्यों? क्योंकि वो चीज़ कोई पाना ही नहीं चाहता, और वो चीज़ इतनी बड़ी है कि अगर उसको लाखों लोग पाना चाहें तो लाखों को मिल जाएगी। नौकरियाँ तो गिनती की होती हैं ना, सौ नौकरी और लाख मांगने वाले, एक अनार सौ बीमार।
सच और शांति और समझदारी और मुक्ति ऐसे नहीं होते। वो जिसको जिसको चाहिए सबको मिलेंगे, कोई कंपटीशन नहीं है। वहाँ मामला सीमित नहीं है कि शांति के चार दाने थे, ये इधर वाले ले गए चार दाने, अब उधर वाले बेचारे मुँह लटकाए बैठे हमारे हाथ तो कुछ आया नहीं। शांति मांगो तो जितने मांगेंगे सबको मिलेगी, नौकरी की तरह नहीं है। पर चूँकि वो सुलभ है तो इसीलिए कोई माँगता ही नहीं उसको। एक और मज़ेदार बात बताऊँ, बात ये नहीं है कि नौकरी मत मांगो, शांति मांगो। बात यह है कि अगर शांति मांग ली फिर नौकरी मांगी तो नौकरी भी पाने की संभावना बढ़ जाती है। परीक्षा में सफल होने के, चयनित होने के किसके आसार ज़्यादा हैं? एक अशांत मन के या एक शांत परीक्षार्थी के? बोलो। और शांति और स्पष्टता हमेशा साथ साथ चलते हैं। अगर जीवन में स्पष्टता होगी तो फिर परीक्षाओं में भी चयन होने की संभावना बढ़ जाएगी। ये लो, अध्यात्म का व्यवहारिक लाभ। हम्म अब लोग प्रसन्न हुए, बोले चलो कुछ तो वसूल हुआ, इससे भी कुछ फायदा होता है, अब पता चला। नहीं तो हमें तो लगता था ऐसे ही है, हवा हवाई पतंगबाजी, कुछ फायदा नहीं होता इससे। होता है भाई, होता है। ऑस्ट्रेलियन ओपन शुरू हो रहा है, हम्म टेनिस का ग्रैंड स्लैम ऑस्ट्रेलियन ओपन शुरू हो रहा है बस। अभी मैं पिछले साल की हाइलाइट्स देख रहा था, जोकोविक और नाडाल का मैच। हम्म फिर पता चला कि जोकोविक एक एक घंटा बौद्ध मंदिरों में जाकर बैठता है, चुपचाप जाता है, चुपचाप बैठ जाता है, कहता है ध्यान लग जाता है, शांति हो जाती है, बैठा रहता हूँ। अध्यात्म से ग्रैंड स्लैम भी जीता जाता है। हम्म मैं नहीं कह रहा हूं कि तुम कोर्ट छोड़ के मंदिर में बैठ जाओगे तो टेनिस का मैच जीत लोगे। दोनों चाहिए। हम्म? हाथों में ताकत चाहिए और मन में शांति चाहिए।